आप सभी का आज के वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है और आप सभी को एक बार मैं फिर से अपने वीडियो के माध्यम से IIBF की बहुत अच्छी तैयारी कराने के लिए उपस्थित हूँ। तो कमेंट में बताइएगा मेरी पिछली वीडियो आपको कैसी लगी। और इसके बाद मैंने सोचा कि 3 वीडियो मैंने बुक से रिलेटेड पढ़ाकर आपको दी थी, तो कुछ जो है क्वेश्चन आंसर की एक सीरीज़ के अकॉर्डिंग भी मैं कुछ जो है एक वीडियो बना दूं जिससे कि आप उसमें अच्छी तैयारी कर पाएँ। तो यहाँ पर जो है मैंने आपके लिए जो है कुछ प्रश्न जो है वो इकट्ठे किए और उन प्रश्नों पर मैंने एक वीडियो बनाई है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो अच्छी लगी लाइक अभी कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी अभी कर लीजिए ताकि ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोस की जानकारी आपको मिलती रहे। और ट्रेनिंग से रिलेटेड वीडियो भी आने वाली है, बहुत बड़ी खुशखबरी है। तो चलिए, जिन लोगों की अभी तक ट्रेनिंग नहीं हुई है तैयारी करते रहिए और नेक्स्ट वीडियो देखना बिल्कुल ना भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए बात कर लेते हैं कि bc Sakhi का तैयारी कर रहे हैं, सबसे पहले इसका अर्थ ही आपको जानकारी होना चाहिए। तो यहाँ पर यूपी bc Sakhi जो है, तो bc Sakhi कौन है, पूरा नाम इसका है यूपी बैंकिंग संवाददाता सखी। संवाददाता इंग्लिश में का जो आप लोग पढ़ते हैं कि बीसी कोरस्पॉन्डेंट, यानी कि बीसी कोरस्पॉन्डेंट। तो बीसी कॉरेस्पॉन्डेंट का अर्थ लिखा है बी से बैंकिंग, सी से कॉरेस्पॉन्डेंट, सी सखी। तो यहाँ पर कॉरेस्पॉन्डेंट का आप लोग को अर्थ जानना बहुत ज़रूरी है। बैंकिंग से आप समझ गए, बैंक से रिलेटेड तो जानकारी हो ही जाती सुनकर। कॉरेस्पॉन्डेंट के कई अर्थ होते हैं, पत्राचार, पत्र व्यवहार, सामंजस्य, सादृश्य, लिखा पढ़ी, अनुरूपता, अनुकूलता, संवाददाता। इसके अतिरिक्त कारोबार, संपर्की और इस तरह जो है आप जान सकते हैं कई सारे नाम होते हैं। तो उसके पहले चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। एक बार फिर आपको हम याद दिला रहे हैं क्योंकि आप भूल जाते हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी हम स्वयं सहायता समूह से रिलेटेड, उसकी नौकरी से रिलेटेड और bc Sakhi से रिलेटेड आप सभी को पहुंचाते हैं। चलिए यहाँ पे पहला प्रश्न देख लेते हैं, प्रधानमंत्री जनधन योजना क्या है? तो 4 ऑप्शन है, वित्तीय समावेशन के लिए राष्ट्रीय मिशन, यह एक किफ़ायती ढंग से वित्तीय सेवाएं प्रदान करती है, यह एक किफ़ायती ढंग से बीमा पेंशन प्रदान करती है, या उपर्युक्त सभी। तो यहाँ पे क्या आंसर होने वाला है? यहाँ पे आंसर है कि उपर्युक्त सभी। तो उपर्युक्त सभी पे आप जो है टिक करेंगे क्योंकि ये राष्ट्रीय मिशन भी है और वित्तीय सेवाएं भी देती है किफ़ायती ढंग से, बीमा पेंशन ये भी प्रदान करती है, तो सभी जो है इसका आंसर वो ठीक होगा। दूसरा प्रश्न है कि प्रधानमंत्री जनधन योजना पहले की वित्तीय समावेशन योजना से भिन्न कैसे है?
चार ऑप्शन यहाँ पे भी दिए गए हैं। वित्तीय समावेशन बैंकों के लिए था का नंबर पे, खा है वित्तीय समावेशन योजना परिवारों को आवृत करती थी। फिर गा है प्रधानमंत्री जनधन योजना ग्रामीण के साथ साथ शहरी क्षेत्रों को आवृत करने पर ध्यान देती है, ये उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा कि गा नंबर पे प्रधानमंत्री जनधन योजना ग्रामीण के साथ साथ शहरी क्षेत्रों को आवृत करती है। अब प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत आपको लाभ क्या क्या मिलता है वो देख लीजिए। पहला यहाँ पे इस योजना के तहत खाता धारकों को 1 लाख रुपए का दुर्घटना बीमा मिलता है और साथ में 30,000 रुपये का सामान्य बीमा दिया जाता है। कैसे? अगर खाता धारक का एक्सीडेंट हो जाता है तो उसे 30,000 रुपये और अगर उसकी मौत हो जाती है तो 1 लाख रुपए दिए जाते हैं, यानी कुल 1,30,000 रुपये का लाभ मिलता है अगर आपने जीरो खाता प्रधानमंत्री जनधन योजना वाला खाता खुलवाया है। और इसके अलावा न्यूनतम राशि होने पर जनधन खाते पर कोई अतिरिक्त शुल्क नहीं लगता, यानी कि जीरो पैसा भी आपके खाते में है तो भी कोई पैसा कटौती या कोई भी समस्या नहीं होगी। जनधन खाते में खाताधारक को अपनी जमा राशि पर ब्याज भी मिलता है। 2 लाख रुपए के आकस्मिक बीमा कवर के लिए पात्र होता है। खाता धारकों के लिए कोई न्यूनतम शेष राशि की आवश्यकता नहीं, यानी कि आपको खाते में आवश्यक नहीं है कि 500 छोड़ के रखिए या 200 छोड़ के रखिए, ऐसा कुछ नहीं है। इसमें 30,000 जीवन कवर का लाभ भी शामिल होगा जो कि खाता धारक की मृत्यु पर देय होगा, लेकिन तभी जब वह पात्रता की शर्त पूरी करता है, जैसा कि मैंने पहले पीछे में बताया है। तो इस तरह से लाभ मिलता है। इसके अलावा आप पूरे भारत में आसानी से पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यदि वे सरकारी योजनाओं के लिए हकदार हैं तो उनके खाते में राशि जमा की जाएगी। नहीं, बहुत सारी योजनाएं आती हैं, जैसे कि लॉकडाउन में 500 रुपये आए थे, 500-500 वो भी मिले, तो जो भी सरकारी योजनाएं हैं उसका लाभ जो है खाते में सीधे मिल जाता है पैसा। एक बार जब आप खाते को 6 महीने के लिए सफलतापूर्वक संचालित करते हैं तो आप पहले 10,000 रुपये की ओवरड्राफ्ट सुविधा के लिए पात्र थे, अभी आप 5,000 थी। पेंशन और बीमा उत्पादों के लिए सुलभ हो सकता है, यानी पेंशन भी मिलती है इसमें बहुत तरह की सरकार के द्वारा और बीमा वगैरह। रुपए तक की ओवरड्राफ्ट सुविधा है, रुपए कार्ड मिलता है, वो भी प्रति परिवार को केवल एक खाते में 10,000 दिए जाएंगे। तो प्रति परिवार को एक खाते में 10,000 दिए जाएंगे और महिलाओं को परिवारों को प्राथमिकता दी जाएगी। इसके बाद पेंशन और बीमा उत्पाद के लिए सुलभ होता है, वही जो मैंने पीछे दिखाया, रुपए की ओवरड्राफ्ट सुविधा, और एक परिवार में 10,000 रुपये दिए जाएंगे, लेकिन महिला परिवारों को प्राथमिकता है, महिलाओं को प्राथमिकता है, ये ध्यान से समझ लीजिएगा। तो ये जो है कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी जो मैंने आपको बताई हैं कि क्या क्या लाभ जो है प्रधानमंत्री जनधन योजना खाते में होता है।
इसके अलावा अगर PMJDY यदि प्रधानमंत्री जनधन खाता आप खोलने जा रहे हैं तो कुछ ज़रूरी चीज़ें आपके पास होनी ज़रूरी है, जैसे कि फ़ोटो पहचान प्रमाण। जो खाता खोलना चाहता है उसे फ़ोटो पहचान प्रमाण यानी कि वोटर ID आपके पास हो या आधार कार्ड हो या ड्राइविंग लाइसेंस आदि ले जाने की आवश्यकता होती है। राशन कार्ड आपका राशन पत्रिका या पैन कार्ड है तो वो आपका वहाँ ले जाना ज़रूरी है। इसके अलावा पता प्रमाण यानी कि आपका घर कहाँ है, आप कहाँ रहते हैं, ये प्रूफ के लिए आपका वर्तमान और स्थायी पता प्रमाण प्रस्तुत करने की आवश्यकता है। और ये बिजली का बिल आपका है तो उससे होगा, या पानी का बिल है, या फ़ोन का बिल, या गैस कनेक्शन की किताब है या उसका बिल है, या आधार कार्ड से, क्योंकि उसमें पता लिखा होता है। पासपोर्ट साइज की 2 फ़ोटो, कम से कम 3 फ़ोटो होनी चाहिए। ड्राइविंग लाइसेंस हो या वोटर ID, तो इससे आपका पता प्रूफ होता है। जॉब कार्ड यानी नरेगा का कोई जॉब कार्ड बना हुआ है, अधिकारी सरकारी अधिकारी के द्वारा हस्ताक्षरित विधिवत सब तरीके से प्रूफ होना चाहिए आपका, तो जनधन खाता आपका खुल जाएगा। अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री जनधन योजना के लिए निगरानी चरण के कितने स्तर हैं? 4 ऑप्शन दिए हैं, का नंबर पे 2, खा 3, गा 4, घ 5। कितने स्तर हैं निगरानी चरण के? मैंने वीडियो अपलोड की थी, उसमें ये सब पढ़ाया था, बताया था। तो निगरानी चरण के कितने स्तर हैं ये आपको बताना है। तो निगरानी चरण के 3 स्तर हैं, मैंने आपको बताया था, पढ़ाया था बुक में कि 3 स्तर हैं। कौन कौन से? केंद्रीय स्तर और राज्य स्तर और जिला स्तर। 3 स्तर हैं निगरानी चरण के। और फिर दूसरा प्रश्न इसके नीचे वाला है कि प्रधानमंत्री जनधन योजना के लिए निम्न में से कौन सा नारा है? 4 ऑप्शन दिए हुए हैं, बिन पैसे के खाता खोलो, आओ बैंक से नाता जोड़ो, मेरा खाता भाग्य विधाता, बैंक में सब मिल खाता खोलो, अपनी बैंक से नाता जोड़ो, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। तो खा नंबर पे सही है मेरा खाता भाग्य विधाता। ये जो है प्रधानमंत्री जनधन योजना जो आपका खाता है उसके लिए ये नारा दिया गया था, मेरा खाता भाग्य विधाता। अगले प्रश्न देख लेते हैं कि प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत बैंक खाता रिक्त स्थान यहाँ पे भरना है कि पर खोला जाता है। 4 ऑप्शन है, केवल व्यवसाय प्रतिनिधि की दुकान पर, केवल बैंक शाखा में, केवल निर्धारित बैंक शाखा में, किसी भी बैंक शाखा या व्यवसाय प्रतिनिधि की दुकान पर। व्यवसाय प्रतिनिधि जो है बैंक सखी या बैंक मित्र को कहते हैं, छोटी शाखा होती है आपके गांव में। तो ये घा नंबर आपका लास्ट वाला सही है, किसी भी बैंक शाखा या व्यवसाय प्रतिनिधि की दुकान पर। अगला प्रश्न है कि PMJDY से क्या तात्पर्य है? प्राइम मिनिस्टर जनधन योजना के प्रधानमंत्री जनधन योजना, मंत्री लिखा है यहाँ पे, एक अतिरिक्त है, प्रधानमंत्री जनधन योजना इसका सही उत्तर होगा। 3 गलत है, खा नंबर पे आपका सही है प्रधानमंत्री जन धन योजना PMJDY।
अगला प्रश्न देख लेते हैं, PMJDY रिक्त स्थान भरना यहाँ पे स्तंभों पर निर्मित है। कितने स्तंभ हैं? 6 स्तंभ। मैंने आपको बुक पढ़ाई थी पिछली वीडियो में तो बताया था कि 6 स्तंभ हैं, तो 6 स्तंभ इसका घ नंबर उत्तर सही होगा। अगला प्रश्न है कि जनधन योजना का दीर्घकालीन विजन एक, फिर रिक्त स्थान यहाँ पे भरना है, अर्थव्यवस्था की नींव रखना है। क्या भरेंगे यहाँ पे? नगद आदान प्रदान, नगद रहित या योजनाबद्ध। तो गा नंबर सही है, नगद रहित। जनधन योजना एक दीर्घकालीन विजन एक नगद रहित अर्थव्यवस्था की नींव रखना है। इसमें कुछ भी आप नगद पैसा जमा नहीं करते हैं, सीधे शून्य से खाता खुलता है। अगले प्रश्न देख लेते हैं कि PMJDY के अंतर्गत ओवरड्राफ्ट की सुविधा की मुख्य विशेषताएं निम्न में से क्या हैं। तो यहाँ पे 4 ऑप्शन दिए जिसमें से कोई एक का ऑप्शन गलत है, बाकी 3 सही हैं। 5000 तक की ओवरड्राफ्ट सुविधा यह PMJDY के एक खाता धारक को उपलब्ध है। यह खाता खोलने के तुरंत बाद उपलब्ध है। यदि आधार नंबर उपलब्ध नहीं है तो बैंक अतिरिक्त सावधानी बरतेगा और लाभार्थी से घोषणा पत्र भी मांगेगा। तो यह खाता खोलने के तुरंत बाद उपलब्ध है, ये केवल उत्तर गलत है, बाकी 3 सही हैं। यानी कि पहला भी सही, दूसरा भी सही, चौथा भी सही, तीसरा गलत है। तो आपका नीचे 4 ऑप्शन दिए हैं, उसमें से आपका गा नंबर सही होगा, पहला, दूसरा और चौथा। अगला प्रश्न है कि क्या ओवरड्राफ्ट सुविधा एक से अधिक खाते में उपलब्ध हो सकती है? यानी कि 5000 तक की ओवरड्राफ्ट सुविधा प्रति परिवार एक ही खाते में उपलब्ध होगी, प्राथमिकता परिवार की महिला को। यही पहला वाला उत्तर आपका सही होगा कि 5000 तक की ओवरड्राफ्ट सुविधा है PMJDY में, एक परिवार के प्रति परिवार एक खाते में, लेकिन वो महिला का हो, महिला को प्राथमिकता दी गई है। बाकी 3 नीचे के वो गलत उत्तर हैं। ना 5000 ओवरड्राफ्ट प्रति परिवार अकेले नहीं होगी, ना ही 25,000 का, और ना ही कोई ओवरड्राफ्ट सुविधा, ये भी गलत है। तो आपका जो का नंबर पहला सही है। अगला प्रश्न है कि ओवरड्राफ्ट सुविधा उन बचत बैंक खातों में अनुमत होगी जो रनिंग ओवरड्राफ्ट सुविधा के रूप में 36 माह तक खाते की वार्षिक समीक्षा के अधीन। और इस तरह से आप सारे ऑप्शन पढ़ लीजिए और इसमें से पहला जो ऑप्शन है वही सही है। 36 माह तक जो आपका रनिंग ओवरड्राफ्ट होगा सुविधा उसी में मिलेगी। अगला प्रश्न है इसी के नीचे कि PMJDY के अंतर्गत ओवरड्राफ्ट कौन मंजूर कर सकता है? व्यवसाय प्रतिनिधि, बैंक की शाखा, बैंक का नियंत्रक कार्यालय, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर चार ऑप्शन में से आपका खा नंबर जो है वो सही होगा, बैंक की शाखा। ये आपका प्रश्न उत्तर सही है। अगला प्रश्न देख लेते हैं कि PMJDY में गारंटी कवर की सीमा क्या है? की लिखा है यहाँ पे, की है। चार ऑप्शन में आपके हैं 60%, 80%, 90%, 100% चूक की रकम। तो यहाँ पे आपका पहला जो का नंबर है चूक की रकम का 60%, ये उत्तर सही है।
और उसके बाद इसी के नीचे अगला प्रश्न है कि PMJDY के अंतर्गत ऋण गारंटी कवर ओवरड्राफ्ट के लिए कौन भुगतान करेगा? व्यवसाय प्रतिनिधि यानी कि BC सखी या BC मित्र, या फिर उधारकर्ता, संबंधित बैंक या सरकार। तो यहाँ पे आपको जो है वो उत्तर देना है और इसका उत्तर आपका होगा संबंधित बैंक, गा नंबर। अगला प्रश्न आपका है PMJDY योजना के अंतर्गत जीवन बीमा कवर की बीमित राशि कितनी है? रिक्त स्थान में आपको भरना है। तो जीवन बीमा कवर की बीमित राशि 30,000 रुपये है, यानी का नंबर आपका सही है। 1 लाख रुपए दुर्घटना होने पर जो है आपका जो है वो जो है आपका मिलेगा। जैसा कि मैंने अभी शुरुआत में बता रखा है, आप बैक जा करके उसको देख सकते हैं। और अगला प्रश्न है कि PMJDY के अंतर्गत निम्न में से कौन सुरक्षा के लिए पात्र नहीं है? इसमें भी आपका पहला का नंबर उत्तर सही होगा। एक ग्रामीण व्यक्ति 15/8/14 से 26/1/15 की अवधि को पहली बार बैंक खाता से रुपये कार्ड साथ खाता खोलने वाला। अगला प्रश्न है कि PMJDY के अंतर्गत उक्त योजना में जीवन सुरक्षा के लिए उम्र है, कितनी उम्र है? खा नंबर उत्तर सही है, 18 से 59 के आयु ग्रुप। उसके बाद इसी के नीचे अगला प्रश्न है कि बताइए कि निम्नलिखित कथन सही है या गलत। इसमें से का उत्तर सही है और गा उत्तर सही है, खा उत्तर गलत है। तो का पहला उत्तर भी सही है, गा भी उत्तर सही है, लेकिन खा इसमें आपका गलत है। और ये अच्छे से पढ़ लीजिएगा, समझ लीजिएगा। बुक भी मैंने पढ़ा दी है, वहाँ भी ये सारे आपको डिटेल में मिल जाएंगे। बुक पढ़े रहेंगे तो इससे क्या होगा कि आप उत्तर आसानी से दे पाएंगे। तो ये कुछ प्रश्न थे जो बहुत इंपॉर्टेंट थे और आप मेरी पिछली वीडियोस भी ज़रूर देखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई तैयारी के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।